Alright guys, Radhe Radhe Nmaskar, मैं सुदीप स्वागत करता हूं आप लोगों का Tech Unified के एक और फ्रेश न्यू वीडियो पे। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। ऑलराइट दोस्तों, ये वीडियो हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम सबका कहीं ना कहीं किसी ना किसी बैंक में अकाउंट तो ज़रूर होगा। हमारा खुद का नहीं होगा तो या तो हमारे मम्मी का होगा या फिर पापा का तो ज़रूर होगा। तो यार आज के इस वीडियो को ना आपको बिना स्किप किए पूरा एंड तक ज़रूर देखना होगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ या फिर बात करने जा रहा हूँ एक स्कैम के बारे में जो चल रहा है इंडिया में और हो रहा है Indian Banking users के साथ। और ये स्कैम कर रहे हैं कोई साधारण स्कैमर्स नहीं, ये कर रहे हैं चाइनीज़ हैकर्स। क्या हो रहा है कि चाइनीज़ हैकर्स दोबारा से Indian Banking users को टारगेट कर रहे हैं, उनके अकाउंट डिटेल्स चुरा रहे हैं, उनके अकाउंट से पैसे निकाल रहे हैं, उन्हें लूट रहे हैं, उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कैसे ये कर रहे हैं, तो ये कैसे कर रहे हैं चलिए जान लेते हैं। ओके, तो शुरू से शुरुआत करते हैं। शायद सबको पता होगा 2018 में, वेल, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको खोल के बताता हूँ। 2018 में क्या हुआ था। 2018 में चाइनीज हैकर्स ने इंडियन सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक करने का ट्राई किया था। बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स हैक भी हुए थे, लेकिन इंडिया ने उस चीज़ को रोक लिया था और मामला शांत भी हो गया था। लेकिन अब वो चीज़ें दोबारा स्टार्ट हो चुके हैं और अब उनका प्राइमरी टारगेट्स है इंडियन नेशनल बैंक्स, यानी कि एस बी आई, बी ओ आई जैसे गवर्नमेंट और नेशनल बैंक्स के कस्टमर्स के अकाउंट्स को हैक करना और उनमें मौजूद उनके पैसे को चुराना। कैसे बताता हूं। क्या होता है कि आपको सिंपली एक लिंक भेजा जाता है किसी भी एक अननोन सोर्स से, ये कह के कि अगर आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको एक सामान फ्री में मिलेगा। मान के चलो ये है एक आईपैड। तो लोग क्या करते हैं, इन सारी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है। तो क्या होता है कि अगर आपको उस लिंक पे लिखा होता है कि आप अगर इस लिंक पे क्लिक करते हो तो आपको ये आईपैड फ्री में मिलेगा, तो लोग फ्री का सामान, सबसे पहले तो फ्री का सामान और दूसरा आईपैड, लोग और भी ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं चीज़ पे, बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ देखे, दोबारा क्रॉस चेक ना करके सीधा उस लिंक पे क्लिक कर देते हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आप गलती से भी उस लिंक पे क्लिक कर देते हो या फिर कोई कर देता है क्लिक, तो खत्म, tata bye bye good bye, सारे के सारे आपके जो अकाउंट डिटेल्स हैं वो उनके पास पहुंच जाएंगे। और आपको पता ही है भैया, अगर आपका अकाउंट डिटेल्स किसी के पास हो जाता है एक बार भी, तो सीधा वो क्या कर सकता है, सीधा लात मार के आपको ही आपके अकाउंट से बाहर निकाल देगा। और अगर आपका अकाउंट किसी के पास हो जाता है एक बार, तो आपके अकाउंट के साथ वो कुछ भी कर सकता है, कुछ भी मिसयूज कर सकता है आपके अकाउंट से। पैसे तो चुराएगा ही चुराएगा, उसके साथ साथ उस अकाउंट से और भी ज़्यादा इलीगल एक्टिविटीज़ हो सकते हैं। अब एक सवाल आपके मन में ज़रूर होगा कि यार इनसे बचे कैसे। वेल, सबसे पहला आपको जो काम करना है, अगर किसी भी अननोन सोर्स से या फिर व्हाट्सएप पे इन सारे लिंक्स या फिर ये सारे मैसेजेस आपके पास आता है तो फटाफट से या तो डिलीट करो या तो सीधा इग्नोर मारो। अगर आपके घर में बच्चे हैं या फिर कोई भी बंदा है ऐसा जो गलती से भी उस लिंक पे क्लिक कर सकता है, तो सिंपली चांस लेने का जरूरत ही नहीं है, सिंपली डिलीट मारो। क्या होता है कि बहुत बार बच्चे जो है गलती से उन सारी चीज़ों या फिर लिंक्स पे क्लिक कर देते हैं, तो आपका अकाउंट तो यार वैसे ही जाएगा, कुछ होगा नहीं उस चीज़ों से।
तो सिंपली डिलीट मारो और इग्नोर मारो। दूसरा तरीका यह है कि या फिर दूसरा तरीका आप दिमाग में ये टान लो कि बैंक्स के रिप्रेजेंटेटिव्स, बैंक्स भी हमको हमेशा बोलते हैं कि बैंक्स के रिप्रेजेंटेटिव्स आपको कभी भी कॉल नहीं करेंगे। अगर करते भी हैं, करेंगे तो नहीं सबसे पहला बात, और अगर करते भी हैं तो वो आपकी कभी भी डिटेल्स नहीं मांगे, क्योंकि बैंक्स के पास आपका डिटेल्स सबसे पहले हो जाता है। बैंक्स के पास आपका डिटेल्स होता ही, तो वो आपसे डिटेल्स क्यों मांगेंगे? कभी नहीं मांगेंगे। अगर कैसा भी कोई फ़ोन आता है आपके पास कि आपके बैंक्स के ये हो गए, केवाईसी हो गया, ये हो गया, वो हो गया, सिंपली फ़ोन को काट दो या फिर सिंपली कॉल्स को इग्नोर मारो, या फिर ट्रू कॉलर है ना, ब्लॉक मार दो कॉल को जाके। क्या ज़रूरत है फ़ोन को रिसीव करने का? ज़रूरत ही नहीं है। ये सारी चीज़ें फॉलो करो, चीज़ों को इग्नोर मारो, ये सारे स्कैम्स को इग्नोर मारो, कुछ नहीं होगा, आपका अकाउंट फुल्ली सिक्योर रहेगा। और या टू स्टेप वेरिफिकेशन तो ज़रूर करके रहना, इंटरनेट बैंकिंग पे टू स्टेप वेरिफिकेशन जरूर से करना। जब भी आप लॉगिन करोगे तो ओटीपी मांगेगा, और जब भी आप ओटीपी, जब तक ना ओटीपी आप डालोगे उसमें तब तक लॉगिन नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें कर लो, आपका अकाउंट फुल्ली सिक्योर हो जाएगा। वेल दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। चैनल पर नया तो चैनल को जरूर से Subscribe कर देना, बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेलेक्ट कर देना, हमें Instagram पे जरूर से फॉलो कर देना, Facebook पे जो हमारा पेज है उसको जरूर से लाइक कर देना। मैं मिलता हूं बहुत जल्द एक और धमाकेदार वीडियो के साथ विद एक्साइटिंग न्यू स्टफ्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार, राधे राधे।
And now, when I look in your eyes, I feel paralyzed.